जय हिंद फ्रेंड्स, मेरा नाम अजीत सिंह है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं Dadda Ki Khari Khari. आज तीन चार दिनों बाद आपसे मिल रहा हूँ। तो असल में मैं थोड़ा सा ट्रैवल कर रहा था, मैं मनाली में था। मनाली से मैं तीर्थन वैली और जीबी वैली होता हुआ जंजैली गया, जंजैली से यहाँ आया हूँ जलंधर में। तो आज इस समय जलंधर में हूँ और बहुत दिनों से कोई वीडियो नहीं आ पाई। तो आज जब पंजाब में आया और पंजाब की खबरें देखी तो बड़ा दिल दुखी हुआ। पंजाब में साहब, हालांकि आम आदमी पार्टी की जो नई सरकार आई है वो पूरी कोशिश कर रही है, पर पंजाब में जो ये जो नशे की जो समस्या है और पूरा पंजाब जो नशे की गिरफ्त में आ चुका है, इसका कोई और छोर, इसका हल जल्दी मिलता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। हालांकि आज मैं बहुत सारे मैंने न्यूज़ आइटम्स देखे, बहुत सारे वीडियोस देखे, बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स देखे जो ये लोकल न्यूज़ चैनल्स हैं, उस पर बहुत सारी मतलब रिपोर्ट्स देखी, तो <clears throat> ये समस्या घटने की बजाय बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है और इसका कोई हल सरकार को समझ में नहीं आ रहा है। देखिए, जब ये सरकार आई थी तो उसने बहुत बड़े-बड़े वादे किए थे कि हम इस समस्या को चुटकियों में हल कर देंगे, परंतु ये समस्या असल में चुटकियों में हल होने वाली है नहीं। मैं बताऊं आपको, अभी कुछ दिनों पहले, कुछ महीनों पहले पीजीआई चंडीगढ़ जो है ना, वो PG, PGI institute of medical education and research, PGIMER, उसने एक रिपोर्ट प्रकाशित की थी। उसमें ये बताया गया कि साहब more than three million people are addicted, मतलब तीन मिलियन मतलब तीस लाख। पर उसके बाद वो एक बात और भी कहते हैं कि दिस, ये जो तीन लाख तीस लाख की संख्या है, three million, this could be just the tip of the iceberg, कि ये असली संख्या नहीं है। ये खुद पीजीआई कह रही है। क्यों कह-, कहते हैं सोशल स्टिग्मा की वजह से अभी बहुत से लोग तो सामने ही नहीं आते, बहुत से परिवार सामने नहीं आते, उनके बच्चे, उनके घर के लोग इस जंजाल में फंस चुके हैं, परंतु अभी उन्होंने किसी को बताया नहीं है। वो ओपनली डिक्लेयर नहीं करते कि हमारे घर का एक बच्चा भी इस जाल में फंस चुका है, इस खाई में गिर चुका है। और जिन, जिन लोगों ने ओपनली डिक्लेयर किया या जिन लोगों ने ये हिम्मत की कि वो आंकड़ों में खुद को स्वीकार कर सके कि हाँ हमें ये समस्या है, असल में समस्या उससे बहुत ज्यादा है, बहुत बहुत ज्यादा है। मतलब पीजीआई की एक रिसर्च तो यहां तक कहती है कि more than fifteen percent population is addicted, मतलब तीन करोड़ की पंद्रह परसेंट पॉपुलेशन, हर सातवां आदमी नशेड़ी बन चुका है।
इतनी बड़ी ये विकराल समस्या बन चुकी है। और इससे पहले की जो समस्या, जो सरकारें थी ना, वो इसको बड़ा कैजुअली इसको लेके चलती थी कि साहब बस ठीक है, आ, हम पुलिस वालों को सख्त कर देंगे, पुलिस बिकवाना बंद कर देगी, पुलिस बेचना बंद कर देगी और पुलिस के इलाके में हम सख्ती कर देंगे तो मेरे इलाके में मैं थानेदार हूँ, मेरे इलाके में ड्रग्स बिकनी बंद हो जाएगी तो इस समस्या का हल हो जाएगा। साहब ये समस्या इतनी आसान नहीं है। क्यों? क्योंकि इतने ज़्यादा लोग इसके आदी हो चुके हैं कि, और ये कोई ऐसी आ, समस्या तो है नहीं कि ठीक है कल मिला आज नहीं मिला तो आम आदमी आराम से रह लेगा। साहब इसके तो विड्रॉल सिम्टम्स इतने गंभीर होते हैं कि आदमी रोने चीखने चिल्लाने लगता है, उसकी बॉडी में पेन होने लगता है, वो पागलों की तरह दीवारों में टक्करें मारता है, वो तो परेशान हो जाता है, उसको तो दौरे पड़ने लगते हैं। इसलिए उसको हर हालत में चाहिए ही चाहिए, क्योंकि जो इसके आदी हैं। और दूसरी बात है कि इसकी सप्लाई नार्को टेररिज्म के तहत अफगानिस्तान और पाकिस्तान से हो रही है, और पाकिस्तान में एक होस्टाइल गवर्नमेंट है जिसका ये एजेंडा है कि हमें पंजाब में, भारत में, पंजाब के रास्ते से ये नशे का कारोबार, इस नशे को नार्को टेररिज्म पुश करना है। ये उस सरकार की ऑफिशियल पॉलिसी है जिसमें वहां की सेना, वहां की पुलिस, वहां की आईएसआई और पूरी गवर्नमेंट तक इन्वॉल्व्ड है। तो जब आपके पड़ोसी देश की ये नेशनल पॉलिसी बन जाती है कि पंजाब प्रदेश में, पंजाब में ये पुश, ये चीज को पुश करना है, तो फिर इतना आसान नहीं रह जाता। और वो तब जबकि पंजाब का 550 किलोमीटर लंबा बॉर्डर पाकिस्तान के साथ लगता हो। इसलिए ये कह देना, ये जो आम आदमी पार्टी की जो अप्रोच है ना कि हम तो इसको चुटकियों में हल कर देंगे, तब इतना आसान है नहीं। तो एक तो सप्लाई रोकना बहुत मुश्किल है पाकिस्तान से। दूसरी समस्या यह है कि जब आपके यहां इतने ज्यादा कंज्यूमर्स हैं तो कंज्यूमर्स का भी एक बहुत बड़ा प्रेशर है। मैं आपको बताऊं कि पिछले दिनों, अभी ये ये वाली नई वाली गवर्नमेंट नहीं आई थी, अभी चन्नी सरकार थी, तब एक बहुत बड़ा प्रदर्शन हुआ था बॉर्डर एरियाज में, जहां पे इसके जो आदि लोग हैं उन्होंने बाकायदा सड़कें जाम की थी, चक्का जाम किया था, हड़तालें हुई थी, मोर्चे लगाए गए थे कि भैया ये जब आपने बीएसएफ का जो कार्य क्षेत्र है पंद्रह किलोमीटर से बढ़ा के पचास किलोमीटर किया था जब होम मिनिस्ट्री ने, तो अचानक इस कारोबार पर थोड़ी सी लगाम लग गई थी और इसकी उपलब्धता ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत कम हो गई थी। तो जो इसके आदि लोग हैं वो परेशान हो गए थे, बिलबिलाने लगे थे और उन्होंने बाकायदा हड़ताल चक्का जाम कर दिया कि हमें दो। और सरकार के सामने एक बहुत बड़ी लॉ एंड ऑर्डर समस्या खड़ी हो गई थी।
तो इसकी सप्लाई अचानक रोक देना भी कोई हल नहीं है। उसके लिए आपको एक मल्टी प्रॉन्ग बहुत बड़ी योजना बनानी होगी कि सबसे पहले जि, जितने लोग भी इसके आदी हैं सबको Rehab सेंटर्स में डाल के रिहेबिलिटेशन करना पड़ेगा, उनका ये नशा छुड़वाना पड़ेगा। जब डिमांड कम होगी तो सप्लाई बेशक आती रहे, जब डिमांड ही नहीं है तो आप सिर्फ एक किसी मिनिस्टर को अरेस्ट कर लेने से आपको यदि लगता है कि ये समस्या का हल हो जाएगा, तो इसलिए इसमें आपकी बड़ी गलतफहमी है। और उसके बाद सबसे बड़ी जो समस्या है वो पंजाब के का जो समाज है ना, उस समाज की सोच में एक बहुत बड़ी समस्या है। ये समाज शराब को और अफीम को तो नशा मानता ही नहीं। वो तो कहते हैं नहीं नहीं अफीम तो बहुत अच्छी चीज है, अफीम का तो गुणगान होते हैं। यहां के लोग सरेआम ये मांग करते हैं कि नहीं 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 जी, अफीम के तो ठेके खुलने चाहिए, अफीम तो बहुत अच्छी चीज है, अफीम के बिना पंजाब का नुकसान हो रहा है, यहां का समाज तो ये कहता है। अभी आज के मैं लेटेस्ट बात बता रहा हूं, पंजाब सरकार नई आबकारी नीति बना रही है जिसमें शराब को और ज्यादा सस्ता करने जा रही है, और ज्यादा सुलभ करने जा रही है। पंजाब की सरकार खुद चाहती है कि ज्यादा से ज्यादा लोग शराब पिए, शराबी हो जाए। पंजाब वैसे ही शराब पी के बर्बाद है, नई गवर्नमेंट चाहती है कि पंजाब में दारू को और सस्ता किया जाए, और सुलभ किया जाए, लाइसेंस नीति को और ज्यादा आसान बनाया जाए जिससे और ज्यादा दारू बिके। अरे भैया, दारू ज्यादा बिकेगी तो कौन कंज्यूम करेगा? पंजाब का आदमी ही तो करेगा ना, पंजाबी ही तो कंज्यूम करेगा, पंजाब का युवा ही तो शराबी बनेगा। तो शराब के प्रति तो आपकी इतनी उदार नीति है, शराब को आप नशा ही नहीं मानते। तो जो, जो समाज शराब को नशा ही नहीं मानता, फिर वो अन्य नशों से, उनका मैं नाम नहीं लेना चाहता जानबूझ के, तो आखिर जब आप शराब और अफीम जैसी चीजों को नशा ही नहीं मानते तो अन्य चीजों को आप कैसे रोक लेंगे? जैसे कि मैंने अपने पुराने वीडियोस में भी बताया है, भाई एक परिवार में ये पॉलिसी होनी चाहिए कि नशे के नाम पर कुछ भी, मैं तो कहता हूं कि मुंह में ये जो गुटखा डाल लेते हैं ना, मैं तो कहता हूं पान सुपारी इलायची लौंग तक अगर आपका बच्चा खाने का आदी बन रहा है या आपका बच्चा इलायची खाता तो उसको तुरंत रोकिए, ये क्या फालतू की चीज तुम खा रहे हो, कोई जरूरत नहीं है तुम्हें इलायची खाने की।
तो नशे की तरफ कोई भी अनावश्यक चीज चबाने की जो आदत है उसकी तरफ बढ़ाया गया पहला कदम ही रोकने की जरूरत है। इसे कहते हैं जीरो टॉलरेंस पॉलिसी समाज में, परिवार में। जब आपके परिवार में जीरो टॉलरेंस पॉलिसी नहीं है, बाप रोज दारू पी के नाली में गिरा रहता है, तो आप अपने बच्चों को कैसे रोक लेंगे? और फिर जो बच्चे दारू पी रहे हैं, बियर पी रहे हैं, उनको आप और ज्यादा हैवी नशे करने से कैसे रोक लेंगे? मैं ना ये फेसबुक पे बहुत सारे यू, यूथ जो है ना, शराब को ग्लोरीफाई करने वाली फोटोग्राफ्स डालते हैं, बियर पीते हुए, शराब पीते हुए, वो शराब के ग्लास को बड़ा ग्लोरीफाई करते हैं। वो कहते हैं जी हम तो ये मजाक में करते हैं। पर मैंने कहा यार एक तुम ये गंदी चीज को तुम क्यों ग्लोरीफाई करते हो, क्यों लोगों को ये बताते हो कि नहीं तुम, वो कहते हैं जी हम तो बिल्कुल पीते नहीं। इसके जब तुम पीते नहीं हो इसके बावजूद जो तुम फोटोग्राफ डालते हो, स्टेटस डालते हो, इस प्रकार के जो वीडियोस बना के डालते हो, फोटोग्राफ तुम डाल रहे हो, लोगों को ये शो कर रहे हो कि तुम तो बहुत दारू पीते हो, तुम तो बहुत बड़े शराबी हो। मैंने कहा ये कौन सी, मतलब ये, ये आप कौन सी नैतिकता अपने साथियों को, अपने समाज को सिखा रहे हैं? जब नशे की स्वीकार्यता समाज में इस तरह हो जाएगी। अच्छा, आ, सब आजकल शराब पीना शहरों में फैशन हो गया, लड़कियां पी रही हैं, लेडीज पी रही हैं, पार्टीज में सरेआम शराब पी जा रही है। अभी मैं पीछे मनाली में था, मैं वहाँ पे एक बहुत अच्छे रिजॉर्ट में बैठा हुआ था, तो वहाँ पे तीन कॉलेज गोइंग गर्ल्स जो हैं छुट्टियाँ मनाने आई हुई थी। मैं वहाँ एक डेढ़ घंटा बैठा था, मैं तो अपने फ्रेंड्स के साथ गप्पे मार रहा था। तो मैंने देखा था कि वहाँ वो लड़कियाँ थोड़ी देर में वो पूरी एक बोतल दारू लेके बैठी थी और वो वेटर ने उनको वो चखना वखना और काजू वाजू पहुँचाए, और उसके बाद वो लड़कियाँ एक डेढ़ घंटे में पूरी तीन पूरी बोतल दारू की पी गई। और जब वो वहाँ से उठ के जब अपने टेंट में गई हैं तो उनसे चला नहीं जा रहा था। और सामान अच्छे खासे घरों की लड़कियां थी, दे वर गर्ल्स। तो जिस समाज में, जिस समाज का यूथ नशे के प्रति इतना ज्यादा आकर्षित हो रहा है, तो वही समाज, वही बच्चे ने कल को और ज्यादा कड़े नशों में पड़ेंगे। आप मनाली आके देखिए, मैं आजकल मनाली में रहता हूं, मैं वहां देखता हूं कि वहां का यू, वहां का यूथ आते ही सबसे पहले नशे की डिमांड करता है, वो आता ही वहां नशा करने। तो जिस समाज में जो ब्रांड एम्बेसडर्स हैं, आइकॉन्स हैं, हमारे यूथ है, हमारा समाज के जो जिम्मेदार लोग हैं, यदि वो नशे को इस तरह प्रमोट करेंगे या नशे को एक स्वीकार्य चीज के रूप में प्रस्तुत करेंगे, फिर आप किस मुंह से बच्चों को बोलेंगे कि नहीं ये नशा, ये वाला, ये वाला एडिक्शन, इससे बचो, या ये गलत चीज है, ये मत करो।
तो सर प्रॉब्लम यह है कि सबसे पहले समाज को अपने पैरामीटर्स बदलने पड़ेंगे, तब आप पंजाब से यह समस्या हल कर सकते हैं। और रातों रात सप्लाई बंद कर देने से समस्या हल नहीं होगी। सबसे पहले डिमांड खत्म कीजिए, और डिमांड खत्म करने के लिए आपको इन तमाम इस कुचक्र में फंसे हुए युवाओं को, लोगों को Rehab सेंटर्स में ले जाके एक बहुत बड़े, बहुत बड़े पैमाने पे, मतलब 30 लाख लोग जहां एडिक्ट्स हैं, उन 30 लाख लोगों के लिए आप बताइए मुझे कितने Rehab सेंटर्स खोलने पड़ेंगे। मतलब एक Rehab सेंटर में आप कितने लोगों का इलाज कर लेंगे? 10, 20, 50, 100 लोगों का। तो 30 लाख लोगों के लिए कितने Rehab खोलने पड़ेंगे? मुझे लगता है हर गांव में 2-4 Rehab सेंटर्स खोलने की जरूरत है। इसके लिए कितनी बड़ी will power की जरूरत है सरकार को, कितने बड़े फंड्स की जरूरत है, कितने एक्सपर्ट्स की जरूरत है। तो सब जब आप ऐसी गंभीर समस्याओं के प्रति इतनी कैजुअल अप्रोच लेके चलते हैं कि नहीं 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 हमारी तो सरकार आएगी जी, एक जादू की छड़ी लेके आएंगे और हम इस समस्या को हल कर देंगे, तो इसका मतलब है या तो आप समस्या के बारे में जानते नहीं हैं या आप समस्या को लेके गंभीर ही नहीं है। आपका कोई उद्देश्य ही समस्या को हल करना नहीं है। आप सिर्फ राजनीति कर रहे हैं, आप सिर्फ नारेबाजी कर रहे हैं, आप सिर्फ लफबाजी कर रहे हैं और आपका इस समस्या को हल करने के पीछे कोई मंशा नहीं है, कोई उद्देश्य नहीं है आपका। तो ये जो कैजुअल अप्रोच है ना, ये, ये पंजाब की समस्या है और इसके लिए एक बहुत बड़ा बड़ा वृहद प्लान बनाने की जरूरत है जिससे कि हम अपने यूथ को इस गंभीर बीमारी से बचा सकें और समाज को अपनी एक जीरो टॉलरेंस पॉलिसी बनानी पड़ेगी कि समाज में नशा नो मीन्स नो, किसी किस्म का भी नशा, जैसे कि मैं बोलता हूं ना, लौंग इलायची पान सुपारी को भी नशा मानिए, अपने बच्चे को लौंग तक मत खाने दो। जब तक ये पॉलिसी समाज नहीं अपनाएगा, आप समाज से ये इतना गंभीर नशा दूर नहीं कर सकते। इस समस्या पे हमारी नज़र बनी रहेगी और हम आगे भी इस पे वीडियो इसी तरह बनाते रहेंगे, इस पे चर्चा विमर्श होता रहेगा। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you very much.